हेलो एवरीवन, लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि Microorganism किस तरह से हमारे फ्रेंड्स होते हैं, तो आज हम उन सारी चीज़ों को डिटेल में पढ़ेंगे। उसमें से जो हमें फर्स्ट पढ़ना है वो है कि curd कैसे बनता है या फिर bread कैसे बनती है। So I Lavina Kumawat welcoming you all at Scoreshala. देखो, curd और bread तो मुझे लगता है कि सबको बहुत पसंद होती है, because दही किसको पसंद नहीं होता। गर्मी है तो हम सबसे ज़्यादा दही का ही यूज़ करते हैं या हम छाछ का यूज़ करते हैं। तो फिर दही को बनाया कैसे जाता है ये भी हमें पता होना चाहिए। और जहां बात करें हम bread की, तो केक सबको पसंद है, इडली सबको पसंद आती है। तो केक की जो स्पंजी bread होती है वो सबको पसंद आती है, मक्खन bread है वो भी सबको पसंद आता है, जैम bread तो किसको पसंद नहीं होता। तो इन सब के लिए क्या करना पड़ेगा, पहले bread फॉर्मेशन करना पड़ेगा। अब bread का फॉर्मेशन होता कैसे है ये भी हम सबको पता होना चाहिए। सो स्टार्ट करेंगे हम curd से। Curd वो ऐसी चीज जो कि हमें क्या करती है, बहुत ज्यादा न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करती है और गर्मी के अंदर तो सबसे ज्यादा यूज करने वाली चीज है, because जितना ज्यादा हम curd यूज करते हैं गर्मी में उतना ही ज्यादा हमारी बॉडी को न्यूट्रिएंट्स भी मिलते हैं और साथ ही साथ हमारी बॉडी बहुत ज्यादा हेल्दी बनी रहती है। तो गर्मी के टाइम पे तो पता ही होगा, या तो हम लस्सी बनाकर यूज कर लेंगे या हम खाने में डायरेक्ट यूज कर लेंगे। सुबह शाम जब देखो दही तो सबसे पहले चाहिए होता है सबको, तो उसी दही के फॉर्मेशन को देखना है हमें। अच्छा, अब एक काम करते हैं, दही को जमाते कैसे है पहले वो देख लेते हैं। तो अगर जिनको नहीं पता है कि दही को कैसे जमाया जाता है वो आज देख ले और शाम को जाकर मम्मी की हेल्प करे, ताकि मम्मी भी खुश हो जाए कि हाँ कुछ तो मेरे बेटे ने सीख ही लिया। लड़-, लड़कियों को तो मोस्टली पता होता है, फिर भी कई बार देख लेती है, और जिन लड़कों को नहीं पता है तो एक बार ये देख ले, एटलीस्ट बाकी कुछ बनाना आए ना आए लेकिन दही जमाना तो आ ही जाएगा। सो, दही को बनाने का एक सिंपल प्रोसेस जो हम सबको पता है, होता क्या है, दही को, अ, दूध को गर्म किया जाता है, उस दूध को फिर ठंडा करेंगे। ठंडा करने के बाद बोलो बोलो क्या करते हैं, एक थोड़ा सा दही डाल दिया जाता है, जो ऑलरेडी बना हुआ दही होता है वो थोड़ा सा उसके अंदर मिक्स कर दिया जाता है और मिक्स करने के बाद उसको ढक्कन देकर यानी ढक, अ, ढक कर उसको रख दिया जाता है। एंड आफ्टर that मुझे लगता है I think seven eight hours के बाद में आपका दही जो है वो बनकर रेडी हो जाता है। इतनी चीज हम सबको पता है, और जिन लड़कों को नहीं पता है, जिन लड़कियों को नहीं पता है, तो अभी एक बार सुन ले, शाम को जाकर मम्मी की हेल्प जरूर करें। देखो हमने क्या कहा, सबसे पहले हम दूध को गर्म करेंगे। तो अब एक काम करते हैं, थोड़ा सा टेक्निकल चीजों पे आ जाते हैं। दूध को जब गर्म किया तो उसको बेसिकली 70-80 डिग्री तक गर्म किया जाता है। 70-80 डिग्री सेंटीग्रेड तक, सेल्सियस तक उसको गर्म किया जाएगा। आफ्टर that इसको ठंडा किया जाएगा। ठंडा का कित-, कितना करेंगे हम, 30-40 डिग्री सेल्सियस, हम मान के चलते हैं 40 डिग्री सेल्सियस तक इसको ठंडा करेंगे। अब हमने गर्म क्यों किया था, तो वो इसलिए कि, अ, जो इसमें बैड Microorganism है वो भी खत्म हो जाए। भाई गर्म करने का प्रोसेस क्यों किया जाता है दूध को, ताकि दूध हमारा खराब ना हो, उसके अंदर Microorganism की ग्रोथ ना हो। जितना ज्यादा Microorganism की ग्रोथ होगी उसमें, तो हमारा दूध जो है वो उतना ही जल्दी स्पॉइल हो सकता है। तो हमें उस दूध को स्पॉइल होने से बचाना है, दूध को फटने से बचाना है।
दैट इज वाई हमने क्या कर दिया, दूध को गर्म कर दिया। एंड आई होप कि ये वाली चीज तो हमारे घर में सबने की होती है। रेगुलरली हम हमारे घरों के अंदर ये चीज जरूर देखते हैं कि जैसे ही दूध आता है तो मम्मी सबसे पहले क्या करती है, उस दूध को गर्म करती है। मम्मी सबसे पहले क्या करती है, उस दूध को लेकर जाती है, गर्म करती है और उसके बाद बाकी सब लोग उसको यूज कर लेते हैं। अब चाहे वो चाय बना रहे हैं, चाहे बॉर्नवीटा वाला मिल्क पी रहे हो, चाहे हॉर्लिक्स डाल के पी रहे हो, या चाहे चॉकलेट सिरप डाल रहे हो, या फिर चाहे उसको दही में कन्वर्ट करना है, लेकिन सबसे पहले उसको क्या किया जाएगा, गर्म किया जाएगा। अब उसको गर्म कितना किया है हमने, 70 टू 80 डिग्री सेल्सियस। और आधों को पता है कि क्या होता है, जब तक कि उसके अंदर बॉयल नहीं आ जाए, जब तक वो ऊपर की तरफ नहीं आ जाता है, तब तक हमारे घर में उसको गर्म किया जाता है। सो 70-80 डिग्री सेल्सियस तक उस दूध को थोड़ा सा गर्म किया जाएगा। गर्म करने के बाद में उसको थोड़ा ठंडा किया जाएगा, बिकॉज जब हम बात करते हैं दही की तो थोड़ा सा भी दही हमारे दूध को फाड़ सकता है, दूध को खराब कर सकता है। क्यों? क्योंकि वो क्या होता है, एसिडिक होता है, और अगर एसिडिक है तो गर्म दूध जो है वो हमारा खराब हो सकता है। दैट इज वाई क्या किया जाता है, तो इस गर्म दूध को ठंडा किया जाता है। ठंडा करेंगे अगर उस दूध को तो कितना, तो 40 डिग्री सेल्सियस के लमसम। दिखा होगा, मम्मी क्या बोलती है कि देखो ये हल्का सा गर्म है, हाथ लगाना जितना है, तो एक काम करते हैं इसमें हम दही डाल देते हैं। तो 40 डिग्री सेल्सियस के लमसम उसको ठंडा किया जाएगा और उसके बाद इसके अंदर एक टीस्पून जो हमारा ऑलरेडी बना हुआ दही है उस दही को उसके अंदर मिक्स किया जाएगा। मतलब जो ऑलरेडी बना हुआ दही है एक चम्मच लिया जाएगा उसको और उसको हमारे दूध के अंदर, जो हमारा दूध जिसको हमने गर्म किया था और फिर ठंडा किया है, उस दूध के अंदर उसको मिक्स किया जाएगा। उसको अच्छे से मिक्स करने के बाद में इसको वहां से क्या किया जाएगा, ढक कर रख दिया जाएगा। और ढक कर रखने के, आई थिंक अगर शाम को किसी ने जमाया होता है दही तो मॉर्निंग तक वो अच्छे से जम के रेडी हो जाता है, और अगर मॉर्निंग में किसी ने जमाया है तो वो इवनिंग तक जम के रेडी हो जाता है और वो खाने लायक भी हो जाता है। फाइन, तो ये दही जमाने का प्रोसेस समझ में आया। वैसे हम किचन की कोई रेसिपी नहीं बता रहे हैं, लेकिन यहाँ तक का प्रोसेस तो ठीक है, सबको पता है, जिनको नहीं पता था पता चल गया है, और फिर भी नहीं अगर समझ में आए तो आज एक बार ट्राई करके देख लेना कि एक्चुअली आपका दही जमता है या नहीं जमता है। तो यहाँ तक तो हमारा दही ठीक है, ये हमको क्लियर हो गया है। लेकिन क्या आपको पता है कि अगर आप इस दही को माइक्रोस्कोप के नीचे अगर देखोगे तो खाना भूल जाओगे? सीरियसली, अगर दही को आप माइक्रोस्कोप के नीचे देख लोगे तो बिल्कुल खाना भूल जाओगे। क्यों? क्योंकि उसके अंदर आपको घूमते हुए बहुत सारे क्या दिखाई देंगी, लटे? <laughs> नहीं, लटे नहीं दिखाई देंगी आपको, उसके अंदर बहुत सारे घूमते हुए bacteria नजर आएंगे कि अरे यार इतने सारे जानवर इसके अंदर घूम रहे हैं क्या, तब तो हम दही बिल्कुल नहीं खाने वाले हैं। लेकिन you know very well कि दही हमारे लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होता है, बहुत ज्यादा न्यूट्रिशियस होता है, तो क्यों ना यूज करें हम, यूज तो हम इसको बिल्कुल करने वाले हैं। लेकिन हमें ये चीज पता होनी चाहिए कि उस माइक्रोस्कोप में दिखने वाले जो bacteria है, जो हमें दही को खाने से ऐसे थोड़ा सा कर रहे हैं कि नहीं नहीं नहीं, नहीं हमको नहीं खाना है, तो ये कौन है और ये हमारी हेल्प कैसे करते हैं।
तो एक सिंपल सी चीज देखते हैं कि जो दही होता है उसके अंदर बहुत ज्यादा न्यूट्रिएंट्स होते हैं, बहुत ज्यादा मतलब उसमें कैल्शियम भी होगा, फास्फोरस भी होगा, प्रोटीन भी होगा। अब प्रोटीन की रिक्वायरमेंट तो सारे ही लिविंग ऑर्गेनिज्म को होती है, ठीक है। तो दही को खाना भी बहुत जरूरी है, लेकिन अब इस दही की पूरी प्रोसेस देख लेते हैं कि एक्चुअली ये दही बनता किससे है, तभी तो हमें पता चलेगा कि उसके अंदर जो bacteria घूम रहे थे वो bacteria कौन से थे। तो देखो, दही के अंदर बेसिकली होता क्या है, आई मीन दही जमाते टाइम बेसिकली कौन सा प्रोसेस होता है। तो जो मिल्क होता है आपका, जो ये मिल्क है, इस मिल्क के अंदर प्रेजेंट होता है लैक्टोज नाम की शुगर। इस मिल्क के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, लैक्टोज नाम की शुगर प्रेजेंट होती है। हर एक जो फूड आइटम है, जो कि नेचुरल फूड आइटम होगा, उसके अंदर अपनी खुद की नेचुरल शुगर जरूर होगी। अब शक्कर भले ही आप खाएं ना खाएं, लेकिन अगर कोई भी चीज खा रहे हो तो शुगर तो हमारी बॉडी के अंदर जा ही रहा है। आपको पता होगा कि जिन लोगों को शुगर होती है, एक्चुअली जिनको डायबिटीज होती है, उन लोगों की शुगर खाने से पहले और खाने के बाद चेक की जाती है। भले ही उन्होंने मीठा नहीं खाया है, भले ही उन्होंने जो हमारी क्रिस्टल शुगर होती है, व्हाइट शुगर होती है, उसका यूज नहीं किया है, ना ही रिफाइंड शुगर का यूज किया है, ना ही उन्होंने जैगरी का यूज किया है, ना ही उन्होंने हनी का यूज किया है, तब भी उनकी शुगर लेवल जो होता है वो खाने के बाद थोड़ा सा इंक्रीज हो जाता है। ऐसा क्यों? तो ऐसा इसलिए कि हमारे सारे ही फूड आइटम्स के अंदर एक पर्टिकुलर नेचुरल शुगर जरूर होती है। तो वैसे ही जब हम मिल्क की बात करते हैं तो इस मिल्क के अंदर भी एक नेचुरल शुगर होती है जिसको हम कहते हैं लैक्टोज। लैक्टोज हो गया, सुक्रोज है, फ्रुक्टोज है, बहुत सारी शुगर होती है Science की लैंग्वेज में। हमें ऐसा नहीं देखना, हमारे घर के शुगर को देख के ये नहीं बोलना मम्मी को कि मम्मी ये क्या है, ये क्या है, ग्लूकोज है, सुक्रोज है, फ्रुक्टोज है, ये क्या है। फाइन, बेसिकली वो होता है सुक्रोज, जो हमारी क्रिस्टल शुगर होती है वो सुक्रोज होता है। लेकिन जो मिल्क की नेचुरल शुगर है उसको हम कहते हैं लैक्टोज। तो I hope कि इतनी चीज तो आपको क्लियर हो गई है। अब होता क्या है कि जब हम थोड़े से प्रीमेड दही को उसके अंदर डालते हैं दूध में, तो उस दही के साथ साथ में हमने एक bacteria डाला है। अब उस bacteria का नाम क्या है, तो उस bacteria को हम कहते हैं लैक्टोबैसिलस। इसका नाम तो मुझे लगता है आपको रट लेना चाहिए अच्छे से, हर जगह पर ये नाम जरूर पूछा जाता है कि दही के अंदर कौन सा bacteria होता है जो आपको माइक्रोस्कोप में नजर आ रहा है, जिसको आप देखने के बाद में दही खाना भूल जाएंगे, इसलिए दिखाया नहीं जाता आपको। That is why कभी भी आपको माइक्रोस्कोप के अंदर दही को दिखाया नहीं जाएगा। <laughs> अच्छा चलो, ये तो मजाक की बात थी, देख सकते हो ऐसा कुछ नहीं है। चले, दही के अंदर कौन सा bacteria होता है, लैक्टोबैसिलस नाम का bacteria होता है। और ये बैक्टीरियम क्या है, तो बैक्टीरियम और bacteria में कंफ्यूज नहीं होना है कि बैक्टीरियम अलग है और bacteria अलग है, बिल्कुल नहीं, दोनों ही सिमिलर चीजें हैं। बैक्टीरियम बेसिकली सिंगुलर के लिए यूज किया जाता है। अगर हम बात करेंगे पर्टिकुलर एक सिंगल bacteria की, तो उसको हम bacteria नहीं कह के हम क्या कहेंगे, बैक्टीरियम कहेंगे।
लेकिन अगर हम बात करेंगे प्लूरल फॉर्म की, बहुत सारे bacteria, तो हम कहेंगे bacteria. और हमेशा हम bacteria ही कहते हैं बिकॉज हमारे आसपास में कभी भी एक सिंगल bacteria प्रेजेंट नहीं होगा, तो बैक्टीरियम नहीं कह सकते हम, हम उन्हें bacteria ही कहते हैं। तो जो दही होता है, जो हमने एक चम्मच दही डाला था उस दूध के अंदर, उसमें क्या था? वो था लैक्टोबैसिलस से भरा हुआ, मतलब कि उसके अंदर एक Microorganism है, दैट इज लैक्टोबैसिलस। अब सोचने वाली बात यह है कि दही के अंदर इतने सारे bacteria है, तो हमें तो बीमार हो जाना चाहिए था दही को खा के, लेकिन नहीं, हम बीमार नहीं होते हैं because lactobacillus are our friends. ये हमारे बहुत ही अच्छे फ्रेंड होते हैं, दैट इज वाई ये हमारी हेल्प करते हैं डाइजेशन में, डाइजेशन को प्रॉपर बनाने में। तो लैक्टोबैसिलस हमारे लिए गुड bacteria है, they are our friends. Okay, चलो अब ये लैक्टोबैसिलस क्या करेंगे, दूध के अंदर जा चुके हैं, तो इनको सबसे पहले क्या दिखी, ये शुगर दिखी। इनको कौन दिखा, ये शुगर दिखी इनको, कौन, लैक्टोज दिखा, ठीक है। तो लैक्टोज जब इन्हों, इनको दिखा तो इन्होंने क्या किया, उससे बना दिया लैक्टिक एसिड। इन्होंने क्या बनाया इस लैक्टोज के साथ में मिलके, इन्होंने बना दिया लैक्टिक एसिड। इस लैक्टोज को कन्वर्ट कर दिया है लैक्टिक एसिड में। किसने कन्वर्ट कर दिया है लैक्टिक एसिड में, तो लैक्टोबैसिलस नाम के इस bacteria ने इसको कन्वर्ट कर दिया है। लैक्टोबैसिलस नाम का जो bacteria है उसने लैक्टोज को कन्वर्ट किया लैक्टिक एसिड में। तो क्या हमारा मिल्क एसिडिक हो गया, जिसके अंदर अभी बहुत सारा एसिड है? बिल्कुल सही है। तो हमारा मिल्क क्या हो गया अभी, एसिडिक है, ना वो बेस है ना न्यूट्रल है, अभी कैसा है वो, एसिडिक है। तो एसिडिक नेचर के, अ, नेचर जो है किसकी वजह से आया, लैक्टिक एसिड की वजह से आया। और ये लैक्टिक एसिड कहाँ से आया, तो लैक्टोज के साथ में जब लैक्टोबैसिलस मिला, जब लैक्टोबैसिलस ने लैक्टोज के ऊपर वर्क किया तो लैक्टोज को उसने किसमें कन्वर्ट कर दिया, लैक्टिक एसिड के अंदर कन्वर्ट कर दिया। अब ये जो लैक्टिक एसिड है, देखो क्या हो रहा है, this happens due to a bacterium present in the curd called lactobacillus that converts the lactose sugar present in the milk to lactic acid. As I told you कि लैक्टोज था उसको किसमें कन्वर्ट कर दिया, लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट कर दिया। किसने किया है, तो लैक्टोबैसिलस ने किया है। Now in the milk to lactic acid that in turn provides a suitable acidic environment to coagulate the casein. अब ये सोचने वाली बात है, ये जो है ये समझने वाली बात है कि ये कोएगुलेशन क्या है, ये जो कोएगुलेट द कैजिन बोला हमने, ये क्या है। ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड और बहुत ही इजी चीज भी है। अब कॉम्प्लिकेटेड क्यों है, तो भाई हमने बोल दिया कि कैजिन को कोएगुलेट, को, कैजिन का कोएगुलेशन हो रहा है, तो ये कॉम्प्लिकेटेड है। लेकिन जब हम इसको एक्सप्लेन कर देंगे तो definitely it will be easy for you. अब इसको इजी अगर बनाना है अपने लिए तो वीडियो को देखना जरूरी है, भागना कहीं नहीं है, चुपचाप पहले इसको पूरा सुन ले, अच्छे से समझ ले, उसके बाद जाकर खेले। चलो, तो आई होप कि इतनी चीज तो आपको क्लियर हो गई है कि हमारा जो मिल्क था अब वो कैसा हो चुका है, वो एसिडिक हो चुका है बिकॉज ऑफ लैक्टिक एसिड।
अब क्या होगा, अब मीडियम एसिडिक हो गया है ना, तो थोड़ा सा ज्यादा काम होगा, क्योंकि इनको इफेक्टिव एरिया चाहिए था, सूटेबल एनवायरनमेंट चाहिए था, और सूटेबल एनवायरनमेंट बेसिकली क्या है इनके लिए, एसिडिक नेचर, ठीक है। तो दूध हमारा हो गया एसिडिक। अब वहां पर होगा कोएगुलेशन ऑफ केजिन। केजिन क्या होता है, तो केजिन इज अ प्रोटीन। दूध के अंदर बहुत सारे प्रोटीन होते हैं, उसमें से एक केजीन नाम का प्रोटीन होता है। उसमें से क्या होता है, एक केजीन नाम का प्रोटीन होता है। और ये जो केजीन, केजीन है ये किसमें रहता है, ये बॉन्ड बनाकर रहता है। तो होगा क्या कि जब ये लैक्टोबैसिलस आएंगे तो ये उनको बोलेंगे कि बेटा दोनों एक काम करो, आप लोग सेपरेट हो जाओ, बिल्कुल साथ में नहीं रहना, बिल्कुल चेन नहीं बनाना। तो ये जो बॉन्ड बना के एकदम साथ साथ में रह रहे थे, तो उनको बोल दिया कि नहीं बिल्कुल सेपरेट हो जाओ। तो ये क्या हो जाएगा, सेपरेशन हो जाएगा उनका। सेपरेशन होने के बाद में अब उनको कहा जाएगा कि आप फिर से रिजॉइन हो जाओ, आप फिर से क्या हो जाओ, रीजॉइन हो जाओ। लेकिन उस रीजॉइनिंग के साथ साथ में, उस रीजॉइनिंग के साथ साथ में इनको क्या करना है, रीजॉइनिंग के टाइम पर इनको फैट एंड वाटर मॉलिक्यूल्स को भी ऐड करते हुए जाना है। फैट एंड वाटर मॉलिक्यूल्स को भी अपनी चेन में शामिल कर देना है। कैसे, तो देखो एक काम करते हैं अपन, जो बच्चे जैसे खेलते हैं चेन चेन खेलते हैं, जब बहुत सारे बच्चे होते हैं तो वो क्या करते हैं, दो, दो लोग जो है एक दूसरे का हाथ पकड़ते हैं और फिर जाते हैं और एक दूसरे को पकड़ के लाते हैं। किसी को टच कर दिया, बोल दिया आउट, और आउट के बाद क्या होगा, वो बच्चा जो है वो भी उस चेन के अंदर मिक्स हो जाएगा। फिर बाकी जो तीन जो बच्चे हो गए हैं ये तीनों फिर जाएंगे, बाकी सब में से किसी को पकड़ेंगे, जिसको भी पकड़ लिया उन्होंने उनके साथ क्या बना ली, चेन बना ली। अब कितने हो गए, फोर चिल्ड्रन हो गए। देखो वापस देख लो क्या हो रहा है, इसको समझ लें तो आपको ये बहुत ईजी लगेगा। ये एक बच्चा है, बाकी सारे बच्चे भाग रहे थे, तो भागते भागते क्या हुआ, इसने एक को पकड़ लिया, जिसको इसने पकड़ा उसके साथ इसने क्या कर दिया, चेन बना ली, दोनों जुड़ गए। अब क्या होगा, चेन बनाने के बाद फिर ये दोनों जाएंगे, किसी एक को पकड़ के लाएंगे, आउट करेंगे उसको, और उसको आउट करने के बाद क्या होगा, देखो आउट करने के बाद में ये होगा कि एक और चेन बन जाएगी। अब ये तीन हो गए हैं, अब क्या होगा, फिर ये तीनों जाएंगे, किसी एक को आउट करेंगे और फिर एक के साथ में उसके साथ क्या करेंगे, चेन बना लेंगे। फाइन। तो वैसे ही केजीन के साथ में होता है। अब जो केजीन है ये प्रोटीन खुद ही बॉन्ड बना के रह रहा है, इनको क्या किया, पहले पहले इनको सेपरेट कर दिया, तो दोनों क्या हो गए, सेपरेट हो गए। अब इनको बोला गया है कि आप फिर से चेन बना सकते हो, लेकिन इस बार आपको क्या करना है, फैट एंड वाटर मॉलिक्यूल्स को भी इंक्लूड कर देना है। तो इन्होंने क्या किया, फिर से चेन बनाना स्टार्ट किया, लेकिन साथ ही साथ फैट और जो वाटर मॉलिक्यूल्स थे उनको भी ऐड करना स्टार्ट कर दिया। जो फैट एंड वाटर मॉलिक्यूल्स थे उनको भी इन्होंने क्या किया है, साथ ही साथ ऐड करना शुरू कर दिया है। ये कब हुआ, जब लैक्टोज को लैक्टिक एसिड के अंदर कन्वर्ट कर दिया गया। मिल्क का भी नेचर कैसा है, एसिडिक है, उसके अंदर हुआ है ये। केजिन को क्या कर दिया गया, केजिन को पहले सेपरेट किया गया, फिर बोला रीजॉइन हो जाओ, केजिन को पहले बोला सेपरेट हो जाओ, सेपरेशन के बाद बोला है कि रीजॉइनिंग करनी है। अब इस रीजॉइनिंग के टाइम पे क्या करना है, रीजॉइनिंग के टाइम पर फैट एंड वाटर मॉलिक्यूल्स को भी साथ में इंक्लूड कर देना है। तो उस इंक्लूड करने से क्या होगा कि अब जो दही है, अब जो हमारा curd है, जो धीरे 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 जो हमारा curd बन रहा है, ये सेमी सॉलिड फॉर्म में आ जाएगा। curd को कभी देखा है? ना वो सॉलिड होता है ना ही वो लिक्विड होता है। तो वो कौन सी फॉर्म होती है? वो सॉलिड सेमी सॉलिड फॉर्म होती है, जिसको कि हम बेसिकली हाथ से भी उठा सकते हैं, चम्मच से हम उसको उठा सकते हैं, काट सकते हैं उसको चम्मच से। ऐसा नहीं है कि उस curd को काटने के लिए हमें नाइफ की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। ना ही वो लिक्विड फॉर्म में होता है, वो कैसा होता है? सेमी सॉलिड फॉर्म में होता है। तो वो जो सेमी सॉलिड फॉर्म होता है वो किसकी वजह से आया? तो वो इन सब की वजह से आता है। वो सेमी सॉलिड फॉर्म किसकी वजह से आएगा? केजीन के ऐड हो जाने की वजह से, साथ ही साथ फैट भी ऐड हो गया, साथ ही साथ वाटर भी उसमें इंक्लूड हो गया। तो सारे जब मॉलिक्यूल्स एक साथ में ऐड हो चुके हैं, चेन बन चुकी है, तो अब क्या होगा? ये सेमी सॉलिड फॉर्म में आ चुका है। तो यही आपका क्या होता है? दही बन चुका है। अब ये जो दही है ये थोड़ा सा कैसा होता है? खट्टा होता है। क्यों? क्योंकि ये कैसा है नेचर में? एसिडिक नेचर है इसका, तो खट्टा होता है ये दही, और वही तो खट्टापन जो हमें बहुत ही ज्यादा पसंद आता है। तो I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा कि दही बेसिकली बनता कैसे है। देखो फिर से एक बार सुन ले क्या हुआ। सबसे पहले जो हमने मिल्क लिया था उसके अंदर हमने थोड़ा सा दही डाला, मतलब कि हमने उसके अंदर लैक्टोबैसिलस को डाला। जब लैक्टोबैसिलस को डाला गया तो जो लैक्टोज शुगर थी, लैक्टोज जो मिल्क की नेचुरल शुगर है, वो उसको क्या करेगा? लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट कर देगा। जब वो लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट हो गया तो अब जो नेचर है मिल्क का वो कैसा हो गया? एसिडिक हो गया। एसिडिक नेचर में अब केजीन को कहा जाएगा कि भैया आप एक काम करो, दोनों साथ साथ में बहुत रह लिए, घूम लिए, फिर लिए, अब अलग हो जाओ। अलग होने के बाद कहा गया कि रिजॉइन हो जाओ, but with the fat and water molecules. तो इनके साथ में जब कंबाइन हुए तो धीरे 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 जो मिल्क था वो हमारा किसमें कन्वर्ट हो गया? curd में कन्वर्ट हो गया। अब ये जो प्रोसेस था, इनको सेपरेशन, रीजॉइनिंग और ये सारा जो प्रोसेस था, इसी को हमने कहा है कोएगुलेशन। इसी को हम क्या कहते हैं? कोएगुलेशन कहते हैं। कोएगुलेशन कहा जाता है इस प्रोसेस को। और ये कोएगुलेशन कहाँ होता है? ये सिर्फ और सिर्फ एसिडिक मीडियम में ही होता है। ये सिर्फ और सिर्फ कहाँ होगा? एसिडिक मीडियम में ही होगा। और इसी एसिडिक मीडियम को बनाने वाला कौन है? तो लैक्टोबैसिलस है। सो I hope कि आपको क्लियर हो गया है कि हमारे घर में जो दही जमाया जाता है वो डायरेक्टली दूध से दही में कैसे कन्वर्ट हो जाता है। हम तो सिर्फ थोड़ा सा दही डालकर छोड़ देते हैं, लेकिन फिर भी वो पूरा का पूरा जो मिल्क है हमारा वो curd में कन्वर्ट हो जाता है। तो यही वाला प्रोसेस होता है। चले, सो I hope कि ये आपको क्लियर हो गया है। Now come to the bread कि हम bread को कैसे फॉर्म करेंगे। देखो हमें ये चीज तो क्लियर हो चुकी है कि किस तरह से हमने क्या किया है, curd को बनाया है। भले ही आपने मेहनत नहीं की, भले ही हमने सिर्फ थोड़ा सा दही डाल के छोड़ दिया है, लेकिन जो अपने आप बना है उसके अंदर बहुत ही ज्यादा मेहनत लगी है। किसकी? लैक्टोबैसिलस की। Now the thing is कि अब हमें देखना है कि जो हमारे यम्मी से जो केक आते हैं, उस केक के ऊपर केक वाली जो bread होती है वो bread इतनी स्पंजी क्यों हो जाती है, इतनी स्पंजी कैसे होती है? अगर वो bread स्पंजी नहीं होगी तो I don't think कि कोई भी उसको खाने वाला है। जितनी ज्यादा स्पंजी bread होती है उतना ही ज्यादा हम उसको खाना पसंद करते हैं। एंड I hope कि लॉकडाउन के अंदर सबने एक बार केक बनाने की ट्राई तो जरूर की होगी, भले किसी से बनाया हो, चाहे रागी से बनाया हो, चाहे मैदे से बनाया हो, चाहे आटे से, चाहे राइस फ्लोर से बनाया हो, किसी से भी बनाने की ट्राई की हो, लेकिन केक बनाने की कोशिश तो जरूर की होगी। और उस केक बनाते बनाते कई बार ऐसा हुआ होगा कि हलवा बन गया होगा, क्योंकि वो स्पंज बना ही नहीं, वो बीच में गैप आया ही नहीं, जो बीच में होल्स आने चाहिए थे वो आ ही नहीं पाए, तो क्या हुआ, बिल्कुल हलवा बन गया। लेकिन कई उसके बाद धीरे धीरे प्रैक्टिस करने पर I hope कि आपकी वो स्पंज भी आई होगी। बट जो वो स्पंजी बना है वो किसकी वजह से बना, वो स्पंज क्यों बन गया, ये जो बीच के अंदर इसमें होल्स आ गए ये क्यों आ गए हैं, तो इसका रीजन तो हम ये पूरा जब पढ़ेंगे तभी हमको समझ में आएगा कि एक्चुअली इसका रीजन क्या था, because ये पूरा एक लंबा सा प्रोसेस है जो कौन करता है, Microorganism करते हैं। अच्छा, इसका एक और चीज हम जो देखेंगे वो ये है कि जब अ, bread को बनाते टाइम पे जो बैटर होता है, या कई बार होता है कि मैदे का आटा मम्मी इस तरह से ओसन के रख देती है या गोंद के रख देती है। अब ये आटा लगाकर जब रख दिया गया है, नान बनाते टाइम भी यही किया जाता है, जब ये आटा लगाकर रख दिया गया है तो ये आटा एक सर्टेन टाइम के बाद में, इसको ऐसे ही रखा है, सर्टेन टाइम के बाद में क्या होगा, ये एकदम से फूल जाता है। देखो ये इतना सा आटा था तो ये इतना सारा आटा बन गया। स्कीम अच्छी है ना वैसे कि थोड़ा सा आटा ले आए और इतना सारा बन जाएगा, सारे घर वालों का पेट उतने में ही भर जाएगा। स्कीम काफी अच्छी लग रही है। चल सो इतना सा आटा था, धीरे धीरे थोड़े सर्टेन टाइम के बाद क्या हुआ, ये फूल के इतना हो गया। अचानक से हो गया क्या, क्या जादू हो गया? नहीं, यहाँ पर भी किसने काम किया है, Microorganism ने काम किया है। अब कैसे किया है तो देखो, जब भी अ, bread बनाने की बारी आती है या जब कभी इडली बनाने की बारी आती है या फिर बारी आती है अ, जलेबी बनाने की, तो आपने सुना होगा एक वर्ड आता है कि खमीर उठाना। क्या वर्ड आता है? खमीर उठाना। ये वर्ड तो सबने सुना होगा, खमीर उठाना। अब ये जो खमीर उठाना है ये कहाँ सुना होगा आपने? मम्मी भी कई बार बोलती है कि इडली का जो बैटर है ये हमने इसलिए रखा, रखा है ताकि उसमें खमीर उठ जाए, और खमीर उठेगा तो बहुत ही सॉफ्ट इडली बनेगी, बहुत सॉफ्ट bread बनेगी या फिर जलेबी भी बहुत ही अच्छी बनेगी। तो ये खमीर उठाना जो वर्ड हम सुनते हैं कई बार, इसका मतलब है फर्मेंटेशन। इसका मतलब क्या है? फर्मेंटेशन है। फर्मेंटेशन का मतलब होता है conversion of sugar to alcohol. Sugar को किसमें कन्वर्ट किया जाएगा? अल्कोहल के अंदर कन्वर्ट किया जाएगा। एज I told you कि, अ, जो कोई भी जो फूड आइटम होता है सबके अंदर अपनी खुद की नेचुरल शुगर जरूर होती है। चाहे कोई भी फूड आइटम ले ले, लेकिन उसके अंदर अपनी खुद की नेचुरल शुगर जरूर होगी, चाहे वो मैदा ले ले, चाहे हम आटा ले ले, चाहे फ्रूट्स ले ले, या चाहे शुगर ही क्यों ना ले ले। तो जब हम मैदे की बात करते हैं, बेसिकली जो bread बनाई जाती है वो मैदे की बनाई जाती है। इवन अगर हमारे घर के अंदर नान भी बनाई जाएगी तो वो किससे बनाई जाएगी? मैदे से बनाई जाएगी। तो मैदे के खुद के अंदर क्या होती है? शुगर होती है। अब उसके अंदर क्या डाला जाता है? यीस्ट को डाला जाता है। क्या डाला जाएगा उसके अंदर? यीस्ट को डाला जाता है। किसको डाला गया? यीस्ट को डाला गया। Yeast is a microorganism. Yeast क्या है? एक Microorganism है जो कि हमारा बहुत ही अच्छा फ्रेंड है। अब होगा क्या, जब यीस्ट जो है उसको वो शुगर मिलेगी, जिस फूड आइटम के अंदर इसको डाला गया है उसकी जो खुद की नेचुरल शुगर है, जब ये उसको मिलेगी तो क्या करेगा ये, ये उस शुगर से रेस्पिरेशन करेगा। शुगर के ऊपर क्या करेगा? वर्क करेगा, उसको खाएगा, रेस्पिरेशन करेगा। और जब ये इतना सारा प्रोसेस करेगा तो उस प्रोसेस से क्या बनेगा? CO2 बनेगी एंड उससे बनेगा अल्कोहल। CO2 और क्या बनेगा उससे? उससे बनेगा अल्कोहल। क्या हुआ, जो यीस्ट था जिसको हमने बैटर के अंदर डाला था, चाहे उसको मैदे में डाला है, चाहे उसको इडली के बैटर में डाला है और चाहे हमने उसको जलेबी के बैटर में डाला है, जब उसके अंदर यीस्ट को डाला गया तो यीस्ट ने क्या किया, जो नेचुरल शुगर थी उसको यूटिलाइज किया और यूटिलाइज करके जब रेस्पिरेशन करना शुरू किया तो क्या बना? CO2 बना और अल्कोहल बना। हमने रेस्पिरेशन के बारे में पढ़ा है, कुछ एरोबिक होता है, कुछ अनएरोबिक होता है। तो यीस्ट जो रेस्पिरेशन करता है वो कैसा होता है? अनएरोबिक रेस्पिरेशन होता है और उसी अनएरोबिक रेस्पिरेशन की वजह से ही CO2 और अल्कोहल बनता है। हमारी बॉडी में तो नहीं बनता अल्कोहल, because हमारा रेस्पिरेशन एरोबिक होता है। जैसे कि यीस्ट का रेस्पिरेशन अनएरोबिक होता है तो वहां पर क्या बनता है? वहां पर अल्कोहल फॉर्मेशन जरूर होता है। अच्छा, अल्कोहल बना तब तो बिल्कुल नशा हो जाना चाहिए था। जो हमारी नान बनेगी या जो bread बनेगी हमारी या जो केक बना रहे हैं उसके अंदर तो नशा होना चाहिए था और बियर की बोतल होना हो, हमें नशे में झूम जाना चाहिए था। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता है, बहुत ही माइनर क्वांटिटी में अल्कोहल बनती है। जब ये प्रोसेस किसी बैटर के अंदर करवाया जाता है तो यीस्ट की क्वांटिटी भी बहुत ही लिमिटेड होती है, ज्यादा क्वांटिटी नहीं होती है। तो अगर ज्यादा क्वांटिटी नहीं होगी तो अल्कोहल भी, अल्कोहल की क्वांटिटी भी क्या होगा? कम होगी। जब अल्कोहल भी कम है तब क्या हुआ, अल्कोहल अगर कम है तो अल्कोहल के कम होने से ज्यादा नशा नहीं होता है, ज्यादा क्या बिल्कुल ही नशा नहीं होता है। वो अल्कोहल तो कहीं पर यूं ही इवेपोरेट हो जाती है, हवा में ही इवेपोरेट हो जाती है, तो हमें नहीं मिल रही है। तो ये नहीं सोचना है कि जो बैटर को हमने अगर थोड़े टाइम ज्यादा रखेंगे तो हमें क्या होगा, नशा होगा और हमें बियर की और वाइन की जरूरत नहीं पड़ेगी, हम ऐसे ही आ, उसको एक्सपीरियंस कर सकते हैं। तो बिल्कुल भी नहीं कर सकते। और वैसे भी आपकी जो एज है उसके अकॉर्डिंग आपको तो सोचना भी नहीं चाहिए कि अल्कोहल का यूज करना भी बिल्कुल नहीं करना है। It's a very bad habit. जैसे हम बैड Microorganism के बारे में भी पढ़ेंगे ना, वैसे ही ये बहुत बैड हैबिट है। तो अल्कोहल का यूज तो बिल्कुल भी नहीं करना है। चले ना आज और ना फ्यूचर में।
नाउ जो यीस्ट है जिसको कि हमने उस बैटर के अंदर डाला था, उसने क्या बनाया, CO2 बनाया और अल्कोहल बनाया। तो अल्कोहल तो हमें समझ में आ गया कि भाई वो क्या होगा, इवेपोरेट हो जाएगा, बहुत ही लिमिटेड क्वांटिटी, माइनर क्वांटिटी में बनेगा, तो ये तो इवेपोरेट हो जाएगा। अब ये जो CO2 है ये कहाँ जाएगी, तो आपने बैटर के अंदर देखा होगा एक सर्टेन टाइम के बाद जब आप उसको देखते हो, बैटर को अगर थ्री फोर आवर रख दिया आपने, जब आप उसमें देखोगे तो क्या होता है, बबल्स उठते हैं। तो वो जो बबल्स होते हैं वो किसके होते हैं, वो CO2 के ही होते हैं। उसी गैस को जिसको यीस्ट रिलीज कर रहा है, CO2 को जो रिलीज कर रहा है, उसी के वो बबल्स होते हैं। इवन अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो ये जो डो था, जो ये डो बहुत ही आ, कम था, एकदम से ये फूल गया है डो। क्यों फूल गया है? बिकॉज इसके अंदर भी क्या फिल्ड है अभी, CO2 filled है, CO2 के बबल्स इसके अंदर फिल्ड है। जब उसी बैटर का यूज करके इडली या फिर आपका bread बनाई जाती है, जब उस बैटर को उस ओवन के अंदर रखा जाता है, कंटेनर में रख के ओवन में रखा जाएगा, तब भी क्या होता है, CO2 के सारे बबल्स उसके अंदर होते हैं। और जब उसको बेक किया जाएगा तो बेक करने के बाद क्या होता है, बीच के अंदर वो होल्स रह जाते हैं। उस हवा की वजह से, उस CO2 की वजह से बीच के वो होल्स रह जाते हैं और इसीलिए जो bread होती है वो बिल्कुल सॉफ्ट नजर आती है। अगर आप उसको हाथ में पकड़ के ऐसे प्रेस करोगे तो प्रेस करने से वो बिल्कुल पिचक जाएगी। क्यों? क्योंकि उसमें से हवा गायब हो जाएगी। फिर आपने छोड़ा, फिर उसके अंदर हवा भर गई है, तो दैट इज वाई जो bread होती है उसको स्पंजी बनाने में कौन हेल्प करता है, यीस्ट हेल्प करता है, यानी कि माइक्रोऑर्गेनिज्म हेल्प करता है। अगर ये माइक्रोऑर्गेनिज्म नहीं होगा तो क्या होगा, तो होगा ये कि हमारी जो bread है वो बिल्कुल सॉफ्ट नहीं बनेगी और हमें वो हलवा ही खाना पड़ेगा। इडली है वो भी इतनी सॉफ्ट नहीं बनेगी। तो हलवे खाने से बेटर है ना कि हम थोड़ा सा यीस्ट का यूज कर ले, हम bacteria से थोड़ी और दोस्ती कर ले, हम Microorganism से फ्रेंड्स बन जाए। चलो, so the process of fermentation, conversion of sugar into alcohol that is required in the rice batter for making idlis and dosa to is again helped by bacteria and yeast. ये हमको पता है, अभी हमने पढ़ लिया था इसको। Now when yeast is added to a dough, it reproduces rapidly, releasing carbon dioxide which bubbles into, uh, into the dough, making it rise. As I told you कि जब यीस्ट जो है जो रिप्रोडक्शन करेगा, सॉरी यीस्ट क्या करेगा, रेस्पिरेशन करेगा, साथ ही साथ रिप्रोडक्शन भी करेगा। रेस्पिरेशन के साथ साथ रिप्रोडक्शन भी होगा। रिप्रोडक्शन नहीं होगा तो कार्बन डाइऑक्साइड का जो लेवल होगा वो बिल्कुल कम हो जाएगा। दैट इज वाई साथ ही साथ इसने क्या किया, रिप्रोडक्शन भी किया, अपने आप को इंक्रीज भी किया, और उसके अलावा जो रेस्पिरेशन हो रहा है उसकी वजह से क्या बना, CO2 बना। इस CO2 की वजह से ही ये जो डो है ये बिल्कुल फूल गया है, बिकॉज इसके अंदर क्या है, उसके बबल्स है, अभी इसके बबल्स है, दैट इज वाई ये राइज हो चुका है। और वैसे इस प्रॉपर्टी की वजह से ही क्या होता है, हमें bread खाने को मिल सकती है, हमें केक खाने को मिलता है, इतना सॉफ्ट सॉफ्ट और इतना स्पंजी। अगर ये प्रॉपर्टी यीस्ट के अंदर नहीं होती, अगर ये Microorganism हमारी हेल्प नहीं करना चाहते तो क्या होता, अगर ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारी हेल्प करने के मूड में बिल्कुल नहीं होते तो हमें बिल्कुल भी आप जो bread है वो खाने को नहीं मिलती, और जो हम लॉकडाउन में हलवा बना बना के खा रहे थे, ज़बरदस्ती उसको फिनिश कर रहे थे, ये सारा वैसे ही बन के रह जाता। तो अब तो आपको आई थिंक क्लियर हो ही गया होगा कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारे फ्रेंड्स भी हो सकते हैं, वो हमेशा हमें डिजीज कॉज नहीं करते हैं, वो कई बार हमारे फ्रेंड्स भी होते हैं और इतने अच्छे फ्रेंड होते हैं कि हमें बहुत सारी अच्छी अच्छी खाने की चीज़ें प्रोवाइड करते हैं। अब जैसे कि हमने curd की बात की, दही भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशियस है, बहुत ही अच्छा होता है दही हमारी हेल्थ के लिए भी, बिकॉज ये हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को भी प्रॉपर बनाने का काम करता है। और साथ ही साथ हम केक है, bread है, इनको तो बिल्कुल भी नहीं भूल सकते, ना ही हम नान को भूल सकते हैं। तो फिर हम इन माइक्रो ऑर्गेनिज्म को कैसे भूल जाए? तो ईस्ट नाम का माइक्रो ऑर्गेनिज्म और एक लैक्टोबैसिलस नाम का माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ये जरूर आपको याद रखना है। चलिए, सो आई होप कि आपको क्लियर हो गया है कि bread और, अ, दही कैसे बनाया जा सकता है, curd का फॉर्मेशन कैसे हो सकता है। यू नो वेरी वेल कि जिस तरह से curd को बनाया जाता है वैसे ही चीज को भी बनाया जा सकता है by the help of microorganism. Now in the next video we will deal with the next use of microorganism, यानी कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारे फ्रेंड है या नहीं है, ये हम सिर्फ एक चीज से डिस्कस नहीं कर सकते, सिर्फ एक चीज से हम इसका कंक्लूजन नहीं निकाल सकते। तो अब हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में और भी बहुत सारे यूजेस माइक्रो ऑर्गेनिज्म के, ताकि हम एक्चुअली श्योर हो जाए कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारे फ्रेंड्स होते हैं, वो हमेशा हमें हार्म बिल्कुल भी नहीं करते हैं। Thank you so much.